Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस एंड टेक के अलग अलग टॉपिक्स को हम डिस्कस करते हैं। हमने एक चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था reproductive सिस्टम, प्रजनन तंत्र। अब प्रजनन तंत्र में हमने पौधों के अंतर्गत प्रजनन कैसे होता है इसके बारे में बात कर ली, ओवीपेरस क्या होते हैं, विविपेरस क्या होते हैं, जरायुज क्या होते हैं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन कैसा होता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कैसा होता है, ये सारी चीज़ें बात करी थी। आज का जो टॉपिक है इसमें आज हम बात करने वाले हैं Male reproductive ऑर्गन के बारे में, जो एक मानव के अंतर्गत जो नर ऐसा जनन अंग होते हैं उनके बारे में आज हम बात करेंगे कि भाई किस तरीके से ये रिप्रोडक्शन को कंप्लीट करता है। तो आज बहुत अच्छे से इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। ये this is a basic lecture of male reproductive organ, तो उसमें हम बहुत सारी चीज़ें समझेंगे कि भाई किस प्रोसेस से होकर जाना है, फिर उसकी बहुत अच्छे से डिटेलिंग भी करेंगे। शुरू करेंगे सेशन हमारा reproductive सिस्टम पे, और मेनली आज जो डील करना है हमको वो Male reproductive ऑर्गन को करना है। Male reproductive ऑर्गन मतलब नर जननांग की बात करने वाले हैं हम। तो इसमें जो है बेसिकली बहुत अच्छे से देखेंगे कि क्या-क्या ऑर्गन्स हैं, किस तरीके से ये रोल प्ले करते हैं और क्या चीज़ें होती हैं। उससे पहले कुछ क्वेश्चंस थे लास्ट सेशन के, उनको सॉल्व कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मैंने दिया था कि this hormone is responsible for secondary sexual characteristics in males. अब देखा जाए तो भाई मेल्स के अंदर और फीमेल्स के अंदर जो है कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे मैंने बताया था कुछ प्राथमिक होती हैं जो हमें जन्मजात मिलती हैं, मतलब इनेट होती हैं फ्रॉम द बर्थ, जन्म के साथ होती हैं, और कुछ एक एज अटेन करने के बाद हमें मिलते हैं। ये हार्मोन पुरुषों में द्वितीयक लैंगिक विशेषताओं के लिए जिम्मेदार है। अब देखा जाए तो बेसिकली बर्थ से लेकर प्यूबर्टी तक, मतलब किसी का जन्म हुआ और जन्म से यौवनारंभ जो स्थिति है उस तक पहुंचने में क्या ऐसा बदलाव आ जाता है, क्या शरीर अलग दिखने लगता है। तो बेसिकली यहां पर जो चीज है वो है हार्मोन का ही। बेसिकली जब बच्चा जन्म लेता है तो उसके अंदर वो हार्मोन्स सीमित मात्रा में होते हैं, वो इतने ज़्यादा रिलीज नहीं हो रहे होते हैं, उनकी वैल्यू ऐसी नहीं होती है। बट हार्मोन्स का ही चेंज होना आपका किस में एंटर कराता है, प्यूबर्टी में एंटर कराता है। तो यहाँ पर जो मेल के अंदर हार्मोन है वो कौन सा है, उसको कहा जाता है टेस्टोस्टेरॉन। टेस्टोस्टेरॉन ये हार्मोन है जो मेल्स के अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स बनाता है। मैंने आपको कल भी बताया था सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स में मेल के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं। तो मेल के अंदर जो सेकेंडरी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनके लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, वो तो टेस्टोस्टेरॉन है। प्रोजेस्टेरॉन फीमेल्स के अंदर रोल प्ले करता है, ये भी फीमेल के अंदर ही करता है। मेलेटोनिन जो है स्किन रिलेटेड होता है, तो इसका रोल किसी भी तरह से मेल फीमेल से नहीं है, ये दोनों में कॉमन होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए ऑप्शन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है reproductive organs attain maturity during.
अब जो आपका किसके दौरान प्रजनन अंग परिपक्वता प्राप्त करते हैं, मतलब मैच्योर कब हो जाते हैं। मैच्योर का मतलब वही है कि बर्थ से तो हमारे पास है, लेकिन जब इनका ओरिजिनल फंक्शन स्टार्ट होता है तो उसी को हम मैच्योरिटी कहते हैं। तो क्या वो मेंस्ट्रुएशन है, मासिक धर्म है, गेस्टेशन पीरियड है, एडोसेलेंट पीरियड है, या इसमें से कोई भी नहीं है? मासिक धर्म, गर्भावधि या किशोर अवस्था की अवधि, या इनमें से कोई नहीं। अब देखा जाए तो मेंस्ट्रुएशन क्या होता है, तो बेसिकली ये फीमेल्स के अंतर्गत कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, सेकेंडरी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, द्वितीयक एक तरीके से लैंगिक विशेषताएं हैं जो फीमेल्स के एक एज के बाद होती है, तो इसको मेंस्ट्रुएशन या मासिक धर्म कहा जाता है। इसके अलावा गेस्टेशन पीरियड क्या होता है, तो गर्भावधि होती है जब भ्रूण जो होता है, बच्चा जब गर्भ, माँ के गर्भ में होता है, तो वो जो नौ महीने जो रहता है उसी चीज़ को गेस्टेशन पीरियड या जेस्टेशन पीरियड कहा जाता है, गर्भावधि होती है। तो ये जो है प्रजनन अंग परिपक्वता नहीं है, ये तो ऑलरेडी परिपक्व है तभी तो ये चीज़ हो पा रही है। तो जो किशोर अवस्था की अवधि होती है जिसको एडोसेलेंस पीरियड कहा जाता है, उसके अंतर्गत ये चीज़ होती है। तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा कि भाई जो reproductive organs होते हैं चाहे मेल में चाहे फीमेल्स में, वो किस एज में मैच्योरिटी या परिपक्वता जो है एक तरीके से ग्रहण कर लेते हैं, उनके अंतर्गत आ जाती है, तो वो आपकी किशोर अवस्था में आती है। इसके बाद the period of dash is known as adolescence, किस अवधि को किशोर अवस्था कहा जाता है? तो भाई आपकी बचपन होता है, इसके अलावा प्रौढ़ अवस्था आती है, वृद्धावस्था आती है और एक किशोर अवस्था होती है। तो किशोर अवस्था की एज क्या है? तो जब आप बोलते हैं इसको टीनेजर्स, इंग्लिश में टीनेज चलता है, तो आपका ये टीनेज बेसिकली, वैसे तो टीनेज थर्टीन से चालू होती है, थर्टीन से नाइनटीन, लेकिन वो एक तरीके से टीनेज किशोर अवस्था को ही दर्शाता है। तो ये 11 to 19 years of age जो है, 11 से 19 साल की अवधि जो होती है, ये किशोरावस्था होती है। इसी में सारी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स जो है मेल और फीमेल्स दोनों के अंदर अटेन हो जाती है, उनको प्राप्त हो जाती है। तो ये चीज़ हो गई। इसके अलावा इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लीजिए। शुरू करते हैं हमारी बात। तो देखिए, हमने कल कुछ बातें करी थी कि भाई क्या होता है अलैंगिक जनन। अब यहाँ पर हमारी बात हो रही है लैंगिक जनन की, sexual reproduction की। तो यहाँ पर प्रायः दो जनक होते हैं, एक नर होगा, जानवरों में उसको मादा कह दिया जाता है। तो यहाँ पर मेल या तो फीमेल, तो बेसिकली ये दो चीजें तो हमको चाहिए ही चाहिए हमें, या तो मेल या फीमेल्स, तो इनके अंदर कोई ना कोई reproductive ऑर्गन होना चाहिए। तो आज हमने जो लिया है वो किसके बारे में बात करेंगे, मेल्स के बारे में बात करेंगे। तो ये जो है sexual reproduction के अंतर्गत ही आता है। तो sexual reproduction में अगर हम यहाँ देख रहे हैं स्पर्म को और यहाँ पर ओवम को, तो ये तो फीमेल से आया, तो ये बेसिकली मेल से जो स्पर्म फॉर्म हो रहा है, इसको समझने के लिए हमें क्या समझना पड़ेगा, हमें सबसे पहले Male reproductive ऑर्गन को समझना पड़ेगा।
Male reproductive organ का मतलब आपका नर जननांग की बात कर रहे हैं हम। तो इसके बारे में आज डिटेल में पढ़ेंगे, तब जाकर ये चीजें समझने आ पाएंगी। तो यहां पर मैंने प्राइमरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, प्राथमिक और द्वितीयक लैंगिक लक्षण, इनके बारे में आपको बता दिया था। और ये फर्टिलाइजेशन के प्रकार भी बताए थे कि दो तरह के होते हैं, एक होता है आंतरिक और एक होता है बाह्य। बाह्य जो होता है वो किसके अंतर्गत होता है, तो जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिए थे, जो अंडे देते हैं ओवी पैरस होते हैं और ये विवी पैरस होते हैं। इसको मैंने आपको बताया था बाह्य निषेचन और आंतरिक निषेचन, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कल के सेशन में। यौवनारंभ के बारे में भी बताया था मैंने कि क्या चीज़ें होती हैं, और ये जो है सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स प्रकट होने लगती है स्त्री और पुरुष में। तो आज हम पुरुष के जो है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स के बारे में सारी चीज़ें बात करेंगे। द्वितीयक लक्षण में मैंने आपको बताया था कि दोनों में क्या होता है, लड़कियों में क्या होता है, लड़कों में क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें आप डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए बेसिकली हम वहीं पर आएंगे कि भाई अगर sexual reproduction हो रहा है, अगर आपका लैंगिक प्रजनन हो रहा है, मींस sexual reproduction की बात हो रही है यहाँ पे। तो अगर sexual reproduction हो रहा है तो इसमें जो है दो अलग-अलग जननांग होंगे, मतलब एक Male reproductive organ भी होगा, एक फीमेल reproductive ऑर्गन भी होगा। तो जो फीमेल होता है वही एग प्रोड्यूस करता है और मेल जो है स्पर्म प्रोड्यूस करता है, तब जाकर जाइगोट बनता है, युग्मनज बनता है और निषेचन, और फिर एम्ब्रो भ्रूण बनता है, और भ्रूण से फिर आगे माइटोसिस होते होते उसके अंतर्गत विकास होते रहते हैं। तो ये जो चीज़ है इसको समझने के लिए कि भाई क्या हॉर्मोन्स होते हैं, किस तरीके से पूरा काम करता है, इस पर ही आज हम फोकस करेंगे। तो देखा जाए तो reproductive इवेंट्स के बारे में हमको बात करनी पड़ेगी। reproductive इवेंट्स का मतलब कि भाई कौन-कौन से ऐसे प्रमुख घटनाएं होती हैं जो कि कहां पे होती हैं, प्रजनन में। तो प्रजनन की जो प्रमुख घटनाएं हैं उन पर बात करते हैं, महत्वपूर्ण घटनाओं की बात कर रहे हैं। अब देखिए आज हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, हमको पढ़ना है Male reproductive organ. हमको क्या पढ़ना है, Male reproductive organ के बारे में देखना है। तो Male reproductive organ जो है, नर प्रजनन अंग, इसके अंतर्गत बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी स्टेजेस हैं और इसका क्या जरूरत होती है ये मैं आपको पूरा का पूरा समझाऊंगा। तो देखिए यहां पे आपको क्या लिखा है, ह्यूमन sexual reproduction विविपेरस है और यूनिसेक्सुअल है। विविपेरस का मतलब क्या हो गया, विविपेरस वही चीज जिसको जरायुज कहा जाता है।
इसको इंग्लिश में विविपैरस कहा जाता है। मतलब यहां पर किसका एग्जाम्पल है, ये इंटरनल फर्टिलाइजेशन का एग्जाम्पल हो गया। अब इंटरनल फर्टिलाइजेशन मतलब आंतरिक निषेचन। अब आंतरिक निषेचन मतलब कि जो भी मानव के अंतर्गत जो गर्भ होता है, मतलब भ्रूण होता है, वो गर्भ में रहता है, उसका अंदर ही विकास होता है, सीधे बच्चों का जन्म होता है। अंडे नहीं देते मैमल्स, स्तनधारी जो होते हैं वो सीधे क्या देते हैं, तो बच्चों को जन्म देते हैं। तो ये जो कंडीशन है इसी को विविपेरस कहा जाता है। और ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, ये एक लिंगी होते हैं। एक लिंगी का मतलब क्या है, पुरुष के पास पुरुष नर जननांग होगा, महिला के पास महिला जननांग होगा। तो दोनों के पास अलग अलग है, दोनों अलग अलग चीजों का प्रोडक्शन कर रहे हैं। एक स्पर्म का प्रोडक्शन कर रहा है, एक ओवम का प्रोडक्शन कर रहा है। तो यहां पर ये यूनिसेक्सुअल भी हो गए, ये विविपेरस भी हो गए, जरायुज भी हो गए। और each sex has pair of gonads, reproductive duct, accessory structures, sex organs. अब यहां पे अगर हम बात करें, मेल के पास टेस्टिस होता है, फीमेल्स के पास ओवरीज होती हैं, यही गीमेट फॉर्मेशन करता है। तो अगर रिप्रोडक्शन हो रहा है तो सिर्फ रिप्रोडक्शन नहीं बोल सकते, उसमें बहुत सारी स्टेजेस होती हैं। मतलब एक बच्चे को जन्म लेने में, प्रजनन होने में बहुत सारी स्टेजेस होती हैं। कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं, तो यहां पर इन स्टेजेस के नाम लिखे हुए हैं। ये छह स्टेजेस बहुत ज्यादा जरूरी हैं। सबसे पहले है गैमेटोजेनेसिस, फिर है इंसेमिनेशन, फिर है फर्टिलाइजेशन, फिर है इम्प्लांटेशन, फिर है आपका गेस्टेशन, इसके बाद आपका होता है पार्ट्यूरेशन। अब आप सोच रहे होंगे ये क्या घटनाएं होती हैं, तो समझिए। बेसिकली अगर हम बात कर रहे हैं, इस डायग्राम पर हम वापस आते हैं जो हम देख रहे थे अभी। ये देखिए, अगर यहां पर एग नहीं होगा, यहां पर स्पर्म नहीं होगा, तो क्या जाइगोट बनेगा? तो आप बोलेंगे कि नहीं, बिल्कुल नहीं बनेगा, तो नहीं बन सकता है, क्योंकि बेसिकली फर्टिलाइजेशन होने में ये दोनों ही चीजों के लिए निषेचन होने में ही जरूरी है। अब यहां निषेचन होने के लिए, इस निषेचन तो कौन सी स्टेज है, तीसरे नंबर की है, उससे पहले दो चीजें चाहिए। एक होता है गैमेटोजेनेसिस, एक होता है इंसेमिनेशन। अब इंसेमिनेशन और गैमेटोजेनेसिस क्या होता है, इसको समझते हैं बहुत ध्यान से। अब देखिए यहां पर इस स्टेज तक पहुंचने से पहले आपको दो स्टेजेस बताई जा रही हैं और फिर जाकर तीसरी स्टेज हो रही है। तो पहली स्टेज जो कही गई है उसको कहा जा रहा है गैमेटोजेनेसिस। भाई गैमेटोजेनेसिस, और दूसरा जो है इंसेमिनेशन। अब ये क्या होता है इसको ध्यान से समझिए। गैमेटोजेनेसिस का मतलब ये होता है कि भाई जो एग बन रहा है, ये ओवम बन रहा है और जो स्पर्म बन रहा है ये भी तो बनना चाहिए।
ये सेक्स reproductive organs का काम ही यही है कि इन सारी चीजों को बनाना। किस तरीके से? तो अर्धसूत्री विभाजन से, मतलब मियोसिस का प्रोसेस करके इस चीज को फॉर्म करना, स्पर्म को फॉर्म करना, ओवम को फॉर्म करना, तभी तो जाकर क्या होगा, तभी तो जाकर बेसिकली गर्भ जो है धारण होता है। तो बेसिकली यहां पर सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो है गैमेटोजेनेसिस। अब गैमेटोजेनेसिस एक क्या हो गया, एक व्यापक शब्द हो गया, एक ब्रॉड टर्म हो गया। gametes का बनना मतलब बिना स्पर्म और ओवम के तो कोई भी तरह का फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता, निषेचन नहीं हो सकता है। तो बेसिकली गैमेटोजेनेसिस जब फीमेल्स में होता है तो उसको बोलते हैं ओओजेनेसिस, और जब मेल में होता है तो उसको कहा जाता है स्पर्मेटोजेनेसिस। समझिए इस चीज को, जब मेल में स्पर्म बन रहा है तो यहां पर गैमीट, जो मेल गैमीट बन रहा है वो स्पर्म बन रहा है, तो इस प्रोसेस को कहा जाता है स्पर्मेटोजेनेसिस। मतलब यहां पर जो स्पर्म का बनना है, वीर्य का बनना है, तो वो एक प्रोसेस से बनता है जिसको गैमेटोजेनेसिस कहा जाता है। फीमेल के अंदर ऊओजेनेसिस होता है, मेल के अंदर स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। अब ये दोनों ही अलग-अलग अंगों में होता है। तो हम बात कर रहे हैं Male reproductive ऑर्गन की, तो मेल में कहां स्पर्म का फॉर्मेशन होगा और मेल में जो स्पर्म बना हुआ है वो फीमेल तक कैसे पहुंचेगा, तो जो प्रोसेस होता है उसी को कहा जाता है इंसेमिनेशन। इंसेमिनेशन वो तकनीक है, वो प्रोसेस है जिसके थ्रू जो स्पर्म है वो फीमेल तक पहुंचाया जाता है। और उसके बाद क्या होगा, जब स्पर्म और ओवम मिल जाएंगे तब होगा फर्टिलाइजेशन। और फर्टिलाइजेशन के बाद चीजें चालू होती हैं कि क्या होता है कि जब फर्टिलाइजेशन होता है, मतलब युग्मनज का बनना होता है, तो वो मां के गर्भ में जाकर इंप्लांट होता है, जुड़ जाता है। तो ये जो प्रोसेस होती है चौथी इंप्लांटेशन होती है। पांचवा जो गेस्टेशन होता है, गर्भा अव-, अवधि जिसको कह सकते हैं या गर्भावस्था कहते हैं, कि 9 महीने तक उसी चीज में रहता है। तो पांचवी स्टेज हो गई आपकी गेस्टेशन पीरियड। और छठवीं स्टेज हुई पार्ट्यूरेशन। पार्ट्यूरेशन मतलब गर्भ से बच्चे का बाहर जो डिलीवर होता है बच्चा, जो जन्म होता है, तो वो छठवीं स्टेज होती है। तो भाई ये पूरी की पूरी छह प्रोसेस हैं। पहला गैमेटोजेनेसिस, दूसरा आपका इंसेमिनेशन, तीसरा आपका जो है फर्टिलाइजेशन, चौथा आपका इंप्लांटेशन, फोर्थ आपका गेस्टेशन और सिक्स्थ जो है वो आपका पार्ट्यूरेशन। कभी भी कोई भी प्रजनन हो रहा है तो उसमें ये पूरा प्रोसेस है। अब गैमेटोजेनेसिस में मेल में होगा तो स्पर्मेटोजेनेसिस, फीमेल में हुआ तो ऊओजेनेसिस। ये चीज समझने वाली बात है। तो आपको थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा कि भाई हम क्या बात कर रहे हैं। तो यहां पर जो हमने बात करी कि भाई reproductive इवेंट्स का मतलब है ह्यूमन sexual reproductive, मतलब मानव के अंदर जो प्रजनन तंत्र है वो कैसा है, विविपेरस है, जरायुज है, यूनिसेक्सुअल है, एकलिंगी है। मेल के पास Male reproductive ऑर्गन, फीमेल के पास फीमेल reproductive ऑर्गन, दोनों अलग-अलग चीजें बनाते हैं, स्पर्म बनाते हैं और ओवम बनाते हैं। तो बेसिकली जो सेक्स ऑर्गन मेल में है वो आपका testes होते हैं, और फीमेल्स के अंदर ओवरीज होती हैं। यही दोनों तो मिलकर क्या बनाएंगे, स्पर्म और ओवा बनाएंगे। तब जाकर क्या होगा, तब जाकर बेसिकली आपका रिप्रोडक्शन कंप्लीट हो सकता है। तो इसमें जो है सबसे पहली प्रोसेस लिखी है gametogenesis, formation of gametes. Gametes का मतलब स्पर्म और ओवा का बनना। दूसरा लिखा है insemination, transfer of sperms into the female genital tract. Female के जेनिटल ट्रैक्ट तक उस स्पर्म को पहुंचाना, ये प्रोसेस हो जाता है इंसेमिनेशन। अब जैसे आपने सुना होगा कई तरह की आर्टिफिशियल टेक्निक भी आती है, जैसे आईवीएफ, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जो होता है, तो उसमें भी बेसिकली क्या होता है, बाय मशीनरी जो है इन चीजों को किया जाता है। मैं आपको आगे बताऊंगा अभी आर्टिफिशियल प्रोसेस क्या है, लेकिन ये भी एक प्रोसेस का ही हिस्सा आता है जिसको इंसेमिनेशन कहा जाता है। तीसरा fertilization, fusion of male and female gametes. जब मेल और फीमेल gametes युग्मनज बन गए, जाइगोट बन गया, तो उस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। फिर आता है इंप्लांटेशन। तो इंप्लांटेशन जब हम आगे मैं इन चीजों को और डिटेल में बताऊंगा, लेकिन आपको यहां पर एक एक प्रोसेस समझनी है। ये इंप्लांटेशन जो होता है गर्भ में जाकर जो है, जो यूट्रस का वॉल होता है वहां पर जाकर जो गर्भ होता है वो अटैच हो जाता है, उस प्रोसेस को इंप्लांटेशन कहा जाता है। Development of blastocyst and its attachment to the uterine wall, इसको हम बोल सकते हैं कि जो एक तरीके का इंप्लांटेशन मतलब जुड़ना, मतलब आपका क्या होना, निषेचन होना, और निषेचन के बाद युग्मनज का जो है गर्भ में जाकर जुड़ जाना इंप्लांटेशन है। फिर gestation, embryonic development from conception to birth, मतलब ये गर्भावस्था है जो गर्भ के अंतर्गत जो है शिशु जो विकास होता है तो उस चीज को गेस्टेशन कहते हैं। और parturition, delivery of the baby, यहाँ पे चाइल्ड का बर्थ होता है। एक हार्मोन रिलीज होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन, उनके बारे में भी बात करेंगे। तो ये प्रोसेस किसी के अंतर्गत भी होती है सामान्य स्थिति में। तो अब देखिए हमारी बात कहाँ हो रही है, हमारी हो रही है बेसिकली जो बात है वो है मेल के अंदर। अब हम बात करेंगे Male reproductive ऑर्गन की। तो Male reproductive ऑर्गन में आपसे कोई पूछे कि भाई नर प्रजनन अंग में क्या सबसे महत्वपूर्ण है, तो कोई भी कहेगा स्पर्म का फॉर्मेशन होना, वीर्य का बनना। अब ये जो स्पर्म है, कोई पूछे कि भाई ये कहाँ बनता है, तो इसका जो एक प्राइमरी जो सेक्स ऑर्गन है, मतलब प्राथमिक जननांग किसको कहा जाएगा, तो प्राथमिक जननांग जो होते हैं वो होते हैं टेस्टिस, इनको हिंदी में वृषण कहा जाता है। अब देखिए ध्यान से समझिए, टेस्टिस जो होते हैं एक बैग लाइक स्ट्रक्चर में होते हैं जिसको स्क्रोटम कहा जाता है। ये जो है बहुत ही अर्ली स्टेज की मैं यहां पे बात कर रहा हूं। क्या होता है जब बच्चा गर्भ अवस्था में होता है, जो हम वाला टाइम पीरियड देख लें जिसको हम अभी तक गेस्टेशन कह रहे थे। अब गर्भावस्था में क्या है, बच्चे का धीरे धीरे विकास होता है। केवल युग्मनज के बनने से, जाइगोट के बनने से तो काम नहीं होगा, स्पर्म के बनने से तो नहीं होगा, ओवा के बनने से नहीं होगा। सबसे पहले गैमेटोजेनेसिस होना है, फिर इंसेमिनेशन होना है, फिर आपका थर्ड प्रोसेस जो है उसमें इम्प्लांटेशन भी होना है, फर्टिलाइजेशन होना है, फिर इम्प्लांटेशन होना है, फिर आपका गेस्टेशन होना है। तो गेस्टेशन में क्या होता है, जब फीमेल सेवेंथ मंथ में रहती हैं, मतलब सातवें मंथ की बात कर रहे हैं, सातवें महीने की जब प्रेगनेंसी होती है तो फीमेल्स की बॉडी के अंदर ही गर्भ है। यहां पर हम मेल की बात कर रहे हैं, फीमेल्स के अंदर की बात नहीं कर रहे हैं। ये जो है ध्यान से समझना है कि भाई फीमेल के अंदर ये जो गुणसूत्र बन रहा है वो एक्स और वाई का बन रहा है, तो एक्स और वाई वाला जो होगा वो मेल बनेगा, अगर एक्स एक्स ही होगा तो वो फीमेल बनेगी। तो यहां पर ये स्पेशल कंडीशन है कि भाई गर्भ में कोई पुरुष का जन्म होना है, मतलब मेल जो है चाइल्ड का बर्थ होना है। तो मेल चाइल्ड में क्या होता है कि उसकी बॉडी से कुछ चीजें डिसेंड होती हैं। अगर हम बात करें मेल के अंदर स्कॉर्टम होता है, एक वृषण की चीजें होती हैं और इसके अंदर एक पेयर ऑफ टेस्टिस होते हैं, मतलब एक जोड़ा वृषण का होता है जिसको टेस्टिस कहा जाता है। तो ये हर मेल के अंतर्गत क्या होता है, जो स्कॉर्टम होता है वो बाहर होता है, मतलब शरीर से बाहर निकल कर आता है। तो कोई पूछे कि अब बचपन में ही जब जन्म होता है तो पुरुष के अंतर्गत ये स्कॉर्टम बाहर होता है, टेस्टिस बाहर होते हैं, वृषण बाहर होते हैं। तो कब होता है ये? तो जब महिला जो है गर्भावस्था में होती है, गर्भ धारण करके रखती है, तो सातवें महीने में प्रेगनेंसी के दौरान क्या होता है, फीमेल एक हार्मोन रिलीज करती है। अब देखिए फीमेल के अंदर आप बोलेंगे कि भाई कौन सा हार्मोन आ गया, देखिए फीमेल के अंदर ही वो मेल डेवलप हो रहा है, तो उसी के अंतर्गत टेस्टोस्टेरोन जो है वो रिलीज होता है, और उस टेस्टोस्टेरोन के रिलीज होने के कारण ये जो स्कॉर्टम होता है, ये जो टेस्टिस होते हैं, ये बाहर निकल कर आते हैं। कौन से महीने में? सातवें महीने में। क्यों ऐसा जरूरी है? क्योंकि बताया जाता है जो स्पर्म का बनना होता है वो शरीर के तापमान से लगभग दो ढाई डिग्री कम होना चाहिए, इसलिए जो स्कॉर्टम होते हैं, जो टेस्टिस होते हैं, वो शरीर के बाहर होते हैं, क्योंकि वो तापमान में अंतर होता है। स्पर्म बनने के लिए दो से ढाई डिग्री टेम्परेचर कम चाहिए, तो दो से ढाई डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम होने के लिए ये जो है व्यवस्था शरीर के अंतर्गत पहले ही हो जाती है। कब? सातवें महीने की प्रेगनेंसी पे। अभी बच्चे का जन्म नहीं हुआ है, अभी वो गर्भ अवस्था में ही है, तभी के तभी जो है फीमेल के अंदर से टेस्टोस्टेरोन का रिलीज होना और स्कॉर्टम का टेस्टिस का बाहर निकलकर आ जाना, डिसेंड हो जाना। अब कोई बोले कि भाई किसी के अंतर्गत ये डिसेंड ही नहीं हुआ तो क्या होगा? तो इस कंडीशन को कहा जाता है क्रिप्टोकॉर्डिज्म। यहां पे कंडीशन होती है जिसको क्रिप्टोकॉर्डिज्म कहा जाता है।
और क्रिप्टोकॉर्डिज्म में जो है अगर फीमेल के सातवें महीने में टेस्टोस्टेरोन रिलीज नहीं हुआ तो बेसिकली उनके जो टेस्टिस हैं वो बाहर निकल ही नहीं पाते, मतलब वृषण बाहर निकल ही नहीं पाते। और उसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो वो आगे चलकर क्या पुरुष फर्टिलाइजेशन के लिए, निषेचन के लिए तैयार हो सकता है, क्या उसके अंदर स्पर्म का फॉर्मेशन होगा? तो बिल्कुल स्पर्म ही नहीं बनेगा। इस कंडीशन को हाइपरथर्मिया कहा जाता है, क्योंकि भाई टेस्टिस का बाहर आना तापमान के लिए है। अब वो टेस्टिस जब बाहर ही नहीं आए, शरीर के अंतर्गत ही रहे, तो एक समान तापमान रहा, और एक समान तापमान रहा तो स्पर्म का फॉर्मेशन ही नहीं होगा। इस कंडीशन को हाइपरथर्मिया कहा जाता है, जब आपका डिसेंड नहीं कर पाते, डिसेंड मतलब बाहर निकलकर नहीं आ पाते। तो आपको समझने आ रहा होगा यहां पर जन्म से पहले ही ऐसी घटना हो गई है मां के गर्भ में, जब आपके टेस्टिस जो होते हैं वो बाहर निकल कर आ जाते हैं मेल्स के अंदर, फीमेल्स के अंदर की बात नहीं हो रही है यहां पे, मैंने पहले ही बताया ये मेल की बात कर रहे हैं। तो मेल में सातवें महीने में जो है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन का टेस्टिस बाहर निकल कर आ जाता है। तो टेस्टिस वृषण जो कि हम बोल रहे हैं क्या होता है, एक प्राथमिक जननांग होता है। इसी से सारी चीजें जुड़ी हुई हैं, तो वही मैं आपको समझाऊंगा। वहीं से स्पर्म का फॉर्मेशन होता है और स्पर्म जो है यूरेथ्रा के माध्यम से बाहर निकलकर जा पाता है, तभी इंसेमिनेशन करता है। तो ये एकदम बेसिक बेसिक चीज थी जो मैंने आपको बताई। अब देखिए पुरुष प्रजनन तंत्र Male reproductive ऑर्गन में हम यहां पे बात कर रहे हैं कि किसकी, ये जो आपका बाहर निकला हुआ है इसको स्कॉर्टम कहा जाता है, और इसी में पेयर ऑफ टेस्टीज होते हैं, टेस्टीज को ही वृषण कहा जाता है। और इसके बाहर जो है आपकी एक लेयर होती है जिसको एपी, epididymis कहा जाता है। और epididymis से ये पूरा का पूरा आपको यहां पे दिख रहा होगा एक ट्यूब्यूल है। ये ट्यूब्यूल जो है यहां पर एक पत्ती नुमा चीज होती है जिसको सेमिनल वेसिकल कहा जाता है। इसके अलावा ये आगे चलकर आपका ये यूरेथ्रा है, यूरिनरी ब्लैडर है, इससे जुड़ा होता है। यहाँ पे prostate gland होती है और prostate gland से यूरेथ्रा होता हुआ ये आपका आगे जाता है। तो ये बेसिकली क्या है, ये एक ऐसी जगह है जहां पर आपका यूरिन इकट्ठा रहता है। तो यूरिन भी इसी पैसेज से निकलता है, स्पर्म भी इसी पैसेज से निकलता है, और यहां पर है सेमिनल वेसिकल और सीमेन भी यहां से निकलता है। तो ये तीनों का ही एक कॉमन पैसेज है, इनको ही मैं आगे चलकर आपको समझाऊंगा। ये यूरिनरी ब्लैडर है, यूरिनरी ब्लैडर में ही आपका जो यूरिन होता है वो इकट्ठा रहता है। तो भाई Male reproductive ऑर्गन में जो सबसे प्राइमरी ऑर्गन हो गया वो कौन सा हो गया, टेस्टिस हो गए। और टेस्टिस जो है वो कब निकल कर आ गए, सातवें महीने में। सातवें महीने में जब गर्भ के अंदर थे तो टेस्टोस्टेरोन के रिलीज होने से वो टेस्टिस बाहर निकल कर आ गए, क्योंकि तापमान कम चाहिए, दो से ढाई डिग्री शरीर के तापमान से कम होगा तभी स्पर्म का फॉर्मेशन होगा, और स्पर्म ही नहीं हुआ तो गैमेटोजेनेसिस ही नहीं होगा, गैमेटोजेनेसिस ही नहीं हुआ तो फिर कैसे इंसेमिनेशन होगा, कैसे जो है फर्टिलाइजेशन होगा, इंप्लांटेशन तो फिर दूर की बात है। तो पूरा का पूरा प्रोसेस होने के लिए पहली ये चीज जरूरी है। तो मेल के अंदर अगर कोई पूछे कि भाई प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या है, तो पुरुषों के उदर के नीचे श्रोणी क्षेत्र में, पेल्विक रीजन में, शरीर के बाहर एवं भीतर कुछ विशिष्ट अंग स्थित होते हैं जो प्रजनन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इन्हीं को क्या कहते हैं आप, पुरुष प्रजनन तंत्र कहा जाता है। और इसी में एक पॉइंट अगर हम बात करें तो इन अंगों का सामूहिक रूप से जनन तंत्र अथवा प्रजनन तंत्र कहा जाता है। ये पूरे ऑर्गन्स मिलकर काम करते हैं।
तो अगर हम यहाँ पर बात करें, देखिए यहीं से हमारी बात चालू हो जाएगी। तो ये जो पूरा का पूरा एक है, इसको ही वृषण कोश कहा जाता है, स्कॉर्टम सेक कहा जाता है, जिसके अंतर्गत ये बैग में रहते हैं। ये वृषण मतलब टेस्टिस हो गई आपकी। इसके अलावा यहां पर शुक्रवाह अधिवृण, जिसको epididymis कहा जाता है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा एक पैसेज है, और ये पैसेज जो है आपका क्या हो रहा है, तो ये पैसेज इस तरीके से आगे जा रहा है, और आगे जाने पर इसके अंतर्गत जो है क्या है, प्रोस्टेट भी आ रहा है, फिर आपका स्वनल नालिका भी आ रही है, इसके बाहर जो है इरेक्टाइल टिश्यू भी होते हैं, शिशन भी होते हैं, और ये बीच में यूरेथ्रा होता है, अग्रछद होता है। ये पूरा का पूरा एक Male reproductive ऑर्गन है। तो इसमें शुक्राशय भी है, प्रोस्टेट ग्रंथि भी है, बल्बर यूरेथ्रल भी है। इस बल्बर यूरेथ्रल को कई जगहों पे कॉपर्स ग्लैंड भी कहा जाता है। मैं एक एक ग्लैंड का आपको जो है सारी चीजें बताऊंगा कि जैसे यहाँ पर अगर हम टेस्टिस की बात करें तो इस टेस्टिस के पास epididymis है, इसी में क्या होता है तो इसी में सर्टोली सेल भी होते हैं, लेडिक सेल भी होते हैं, वहीं से स्पर्म बनता है। बहुत अंदर तक हम बात करेंगे, अभी हम ऊपर ऊपर से बात कर रहे हैं कि वही मेल के अंतर्गत ये कैसे जरूरी। तो आपको पहला कॉन्सेप्ट समझने आया होगा कि वही क्या था, माँ के गर्भ के अंतर्गत सातवें महीने में टेस्टिस बाहर निकल कर आ जाते हैं, जो कि किसके कारण होता है, टेस्टोस्टेरोन के कारण होता है। तो ये जो पूरा का पूरा जो चीज है कि यहां से ये जो वृषण है, यहां से ये पूरा पैसेज आपको दिख रहा होगा, ये पैसेज। अब इसी के बीच में जो है प्रोस्टेट ग्रंथि भी आती है, इसी में मूत्राशय भी आता है, मतलब यूरिनरी ब्लैडर भी आता है, यहाँ पे कोपर्स ग्लैंड भी आता है, और ये फाइनली एक पॉइंट होता है जहां से स्पर्म भी निकलता है, जहां से सीमेन भी निकलता है और जहां से यूरिन भी निकलता है। ये तीनों के कॉमन पैसेज होते हैं। इनके अंतर्गत भी बहुत सारी अलग अलग चीज़ होती हैं। जो आपका मूत्र होता है, जो यूरिन होता है, वो एसिडिक होता है, जो सीमेन होता है वो आपका अल्कलाइन होता है, मतलब क्षारीय होता है। तो इसके अंतर्गत जो बर्बर यूरेथ्रल है वो एक लुब्रिकेंट भी रिलीज करता है कि ये पैसेज जो है सही तौर पर बना रहे। तो अगर आपसे कोई पूछे कि भाई Male reproductive ऑर्गन में क्या-क्या चीजें होती हैं, तो आप उसको बताएंगे कि सबसे पहले जो चीज है वो टेस्टिस है, जिसको आप वृषण कहेंगे। दूसरे नंबर पर होता है epididymis, जिसको अधिवृषण कहा जाता है। तीसरे पे vas deferens कहा जाता है, शुक्रवाहिका, जिससे ये निकल कर आता है। फिर एक और जो चीज है मैंने पत्ती नुमा बताई थी, जिसको सेमिनल वेसिकल कहा जाता है, जिसको आप क्या कहेंगे, शुक्राशय कहेंगे। पांचवें नंबर पे अगर आपका आएगा तो उसको कहेंगे prostate gland, prostate ग्रंथि। इसके अलावा छठवें नंबर पर कोपर्स ग्लैंड, जिसको बल्बा यूरेथ्रल ग्लैंड भी कहा जाता है, इसका नाम पूछा जाता है। सातवें नंबर पर यूरेथ्रा और आठवें पे आपका शिशन या penis. तो बेसिकली ये जो है Male reproductive ऑर्गन में ये आठ चीजें बहुत महत्वपूर्ण हैं और इन्हीं के अंतर्गत और भी बहुत सारी चीजें मैं आपको एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। तो ये जो चीज है, अब इसमें पूछा जाता है कौन पेयर में है। जैसे टेस्टिस जो है जोड़ों में पाई जाती हैं, ये पेयर में होता है, तो ये आपसे पूछा जाएगा।
इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ये जो penis वाला जो पार्ट है इसमें कौन सा टिश्यूज होते हैं, इरेक्टाइल टिश्यूज होते हैं जिसके कारण ये जो है आपका हार्ड हो सकता है, तो ये सारी चीजें अंदर से पूछी जाती हैं। लेडिग सेल के बारे में, सर्टोली सेल के बारे में लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए ये जो है पूरा का पूरा प्रोसेस हम यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे कि भाई किस तरीके से काम करता है। जैसे यहाँ पर हम नॉर्मली Male reproductive ऑर्गन की बात करें तो Male reproductive ऑर्गन में ये जो प्रोसेस है कहाँ से हमने बात करी, तो भाई इसमें टेस्टिस भी आ गए, वृषण भी आ गए, वृषण से epididymis, epididymis के बाद आपका vas deferens, seminal vesicles, और सेमिनी वेसिकल के बाद आपका prostate gland भी है यहाँ पे, बल्बा यूरेथ्रल ग्लैंड भी है, यूरेथ्रा और penis तक जो है ये पूरी चीज़ें हैं। तो ये जो है ये पूरा का पूरा क्या है, इससे एक मेन चीज़ जो निकलती है वो है स्पर्म, वीर्य। अब ये कैसे बनता है, तो इसके अंतर्गत epididymis के अंतर्गत कुछ चीज़ें पढ़नी है हमको, जिसको सर्टोली और एक जो होता है लेडिग, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी मैं आगे अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। तो ये चीज़ें हमको इसमें पढ़नी है। कहाँ पे जो है कॉमन पैसेज कहाँ होता है, जो पिनाइल ग्लैंड है वो क्या होती है, कौन-कौन से हार्मोन्स रिलीज होते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। तो आज हमने थोड़ा सा बेसिक इसका लिया है, इससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, male hormones are produced by, पुरुष हार्मोन द्वारा, पुरुष में जो हार्मोन होते हैं वो किसके द्वारा निर्मित होते हैं? Epithelial cell, Sertoli cell, Leydig cell या स्पर्मेटोसाइट्स। उपकला कोशिकाएं, सर्टोली कोशिकाएं, लेडिग कोशिकाएं या शुक्राणु शक। ये बताना है आपको। ट्राई करेंगे, नहीं बनेगा तो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में तो सारे आंसर्स कराता ही हूं मैं। Dash control the changes occurring during adolescence. किशोर अवस्था के दौरान होने वाले परिवर्तन को नियंत्रित कौन करता है? हार्मोन्स करते हैं, एंजाइम्स करते हैं, लिम्स करते हैं, none of the above. Hormone, enzyme, लसिका या इनमें से कोई नहीं। इसके अलावा another name of bulbourethral gland, bulbourethral ग्रंथि का दूसरा नाम क्या है? Meibomian gland, prostate gland, perineal gland या कोपर्स ग्लैंड। तो इसका आंसर मैंने आज ही बताया हुआ है, तो उसको आप जरूर बताएंगे। इसके अलावा कोई भी डाउट्स आते हैं इन सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ जाइए। लेक्चर की पीडीएफ इस टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लीजिए, और भी कोई तरह के क्वेश्चन हैं आप पूछ सकते हैं। तो होप आज का लेक्चर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, कुछ समझने आया होगा। जैसा भी हो आप कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएंगे। Thank you very much for watching this, have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.